एक हम पाँच नंबर क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। पाँच नंबर क्वेश्चन को देखिएगा अच्छे से, समझिएगा। क्वेश्चन है पाँच का पावर तीन का पावर दो भागे पाँच का पावर तीन। ध्यान दीजिए, पावर के ऊपर पावर है तो एक फॉर्मूला होता है इसका, वो फॉर्मूला ये है, जैसे ए का पावर एक्स का पावर एन मान लेते हैं तो फॉर्मूला होता है ए का power x into n into n. जैसे ये तीन और दो आपस में है ना, तो ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई कर लेगा। क्या कर लेगा? मल्टीप्लाई करेगा। देखिए पाँच तीन दूना छः भागा पाँच का पावर तीन। ध्यान दीजिए छः में से तीन को घटा देंगे तो हो गया पाँच, छः में से तीन गया, छः में से तीन गया तो तीन हो जाएगा, पाँच का पावर तीन। अगला क्वेश्चन सिक्स नंबर, तीन का पावर पाँच गुने पाँच का पावर पाँच। देखिएगा तीन का पावर पाँच गुने पाँच का पावर पाँच। देखिए घात जो है एक जैसा हो गया, घात जो है वो एक जैसा हो गया, मतलब कि सेम हो गया, लेकिन आधार अलग अलग हो गया। जब आधार अलग अलग हो गया तब यहाँ पे आप कैसे जीतिएगा? तो यहाँ पे जीतने का एक ही तरीका है कि देखिए ये जो आधार है अलग अलग, इसको गुना कर देंगे, इस दोनों को क्या कर देंगे, गुना कर देंगे। तो तीन को पाँच से गुना कीजिए तो तीन पचे क्या हो जाएगा, पंद्रह, पंद्रह, और देखिए पावर जो है एक जैसे, तो पंद्रह का पावर पाँच आंसर हो जाएगा, पंद्रह का पावर पाँच ये हमारा आंसर हो जाएगा। ये सिक्स नंबर हमने बना दिया। अब अगला हम बनाएंगे सेवेंथ नंबर। अब हम बनाएंगे सेवेंथ नंबर जिसका आंसर है ए का पावर फोर और बी का पावर फोर। ध्यान दीजिए इसका क्या होगा आंसर, ए का पावर फोर और बी का पावर फोर। आधार यहाँ पे अलग अलग है, इसको बोलते हैं आधार, जो ए और बी है ये आधार, आधार अलग अलग है, तो आधार को हम गुना कर देंगे और पावर जो है वैसे लिख देंगे, यानी हो जाएगा ए बी पावर फोर। समझ में आ गया। अगला आठवां नंबर क्वेश्चन है दो का पावर दस। क्वेश्चन है दो का पावर दस भागा दो का पावर दस भागा फिर दो का पावर दस इंटू दो का पावर तीन, यही क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। तो अब तो ये डिवाइड है और ये डिवाइड है तो आपको अच्छे तरीके से पता होगा। सॉरी क्वेश्चन मैं सही से नहीं देख पाया। क्वेश्चन दो का पावर बीस है और फिर भागा दो का पावर दस है। देखिए डिवाइड है तो डिवाइड में हम क्या करेंगे, यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर देंगे। क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। जैसे दो लिख देंगे, ये दोनों का दो लिख दिए, डिवाइड है ना ये डिवाइड, तो ये बीस जो ऊपर एक पावर है और एक पावर दस है, तो बीस में से पावर दस को घटाएंगे, बीस में से दस को घटा देंगे, गुने दो का पावर तीन। ध्यान दीजिएगा बीस में से जब दस घटेगा तो हो जाएगा दो का पावर दस गुने दो का पावर तीन। ध्यान दीजिए ये दो का पावर दस है और दो का पावर तीन है, अब आंसर हो जाएगा दो, आइए दस और ये तीन जुड़ जाएगा, दस और प्लस तीन। क्यों? क्योंकि यहाँ पे गुना हो गया, आधार सेम हो गया, ये फॉर्मूला होता है दो का पावर दस और तीन तेरह। ये हमारा हो गया आंसर। अब हम अगला क्वेश्चन बना दें। अब हम नाइन्थ नंबर क्वेश्चन बनाने जा रहे हैं, जिसका क्वेश्चन है nine P divided by nine three. ध्यान दीजिएगा डिवाइड है, डिवाइड है तो हम पावर को घटा देते हैं, नाइन लिख देंगे, पी माइनस थ्री, ये हो गया आंसर।